नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल में sonoos kb में। और आज हम बात करेंगे कि claim uploaded on central nodal agency portal पे जो आप लोगों को टाइम लग रहा है उस पर कितना और टाइम लग सकता है। और मैं ये कहना चाहूँगा कि ये एग्जैक्ट टाइम आपको कोई नहीं बता सकता कि कितना लगेगा, फिर भी कुछ लोगों के जो रिप्लाई मेरे पास आए हैं या फिर मुझे कितना टाइम लगा है उसके बेस पर ही आप थोड़ा अपना अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितना टाइम लगेगा। तो चलो देख लेते हैं। उससे पहले हम सब्सक्राइब कर लें इस चैनल को। सब्सक्राइब करने के लिए आपको ये वाला बटन प्रेस करना होगा सब्सक्राइब का, और सब्सक्राइब का जैसे बटन प्रेस करेंगे उसके पास ही एक बटन आता है जो कि है बेल आइकन, जिसको आप प्रेस कर सकते हैं और मेरे चैनल के जितने भी नए video आएंगे उसको भी आप देख पाएंगे अपने नोटिफिकेशन के थ्रू। लोगों के कमेंट्स आते हैं, जिन कमेंट्स में से मैंने दो कमेंट्स को चुना है। और जैसे कि हर एक थर्ड स्टेप वाले का जो क्वेश्चन होता है कि थर्ड स्टेप के बाद कितना टाइम, उसी की तरह दो लोगों ने जो कमेंट्स किया था, विशानी रवि और अखिलेश दुबे, इन दोनों के क्वेश्चन को मैंने उठाया है और यहाँ पे सोचा आप लग आप लोगों के साथ शेयर करूँ। तो वही क्वेश्चन, वैसा ही क्वेश्चन कि चौदह एक को इन्होंने विशानी रवि ने एप्लीकेशन आईडी मिला, फिर सत्रह एक को उनका स्टेप तीरा थर्ड जो है पूरा हो गया था, लेकिन अभी तक उनको सब्सिडी नहीं मिला। तो आने वाली जो स्लाइड है उसमें मैं आपको बता दूंगा कि आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितना टाइम लगेगा। वैसे ही अखिलेश दुबे भी कहते हैं कि मार्च में फर्स्ट वीक में इनको एप्लीकेशन आईडी मिला, लेकिन अभी तक जो है थर्ड स्टेप पे ही रुका हुआ है। तो मैं आने वाले इस स्लाइड में आपको बता दूंगा कि कितना टाइम लग सकता है, आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपको कितना टाइम लगेगा। जैसा कि मैंने बताया कि हज़ारों कमेंट्स मेरे चैनल पे आ रहे हैं PMAY से रिलेटेड, उसी में से एक कमेंट जो कि किसी के क्वेश्चंस का आंसर करने के लिए चेतना ने दिया, जो कि सबकी help हो सके। और चेतना ने बहुत ही अच्छे तरीके से बताया है कि किस तरीके से उनको पाँच महीने लगे सब्सिडी पाने में एप्लीकेशन आईडी के आने के बाद। सो वैसा ही कुछ एक्सपीरियंस मेरा भी था, जैसे कि दिसंबर में आ, मुझे एप्लीकेशन आईडी आया था और मार्च में, मार्च इकतीस को जो है मेरी सब्सिडी क्रेडिट हो गई थी। तो इसी तरीके से आप जो लोगों की सब्सिडी आ चुकी है उसी से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपकी सब्सिडी कितने टाइम में आएगी। उसी तरीके से अगली स्लाइड में भी मिस्टर पटेल बता रहे हैं कि कैसे उनको सब्सिडी आई, कितना टाइम लगा, तो वो भी देख लेते हैं। यहाँ मिस्टर पटेल का भी कमेंट आया है, जिन्होंने बताया है कि दो लाख सड़सठ हज़ार दो सौ अस्सी जो है उनकी पूरी सब्सिडी उनको मिल गई है। और उन्होंने बताया कि एप्लीकेशन आईडी उनको चौदह जनवरी को मिला, बेनिफिशरी आईडी उनको पच्चीस मई को मिला और सब्सिडी जो है एक जून को उनके अकाउंट में क्रेडिट हो गई। तो thank you Patel जी, इन्होंने जो है बाकी लोगों की help करने की कोशिश की है इस कमेंट में। और मैं एक पॉइंट और बताना चाहता हूँ कि जैसे कि आप अंदाज़ा लगा रहे हैं कि कितना टाइम लग रहा है बाकी लोगों को, उसी तरीके से आप भी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि थर्ड स्टेप के बाद कितना टाइम लगेगा या पूरी सब्सिडी आने में कितना टाइम लगेगा। और एक मेरे दोस्त ने जो कि मेरे साथ ही अप्लाई किया था, आज भी वो step number 3 पे हैं। तो कुछ लोगों का जो है टाइम लग सकता है step number 3 पे, तो इसलिए आप लोगों को घबराने की ज़रूरत नहीं है। सब्सिडी सबका ही आएगा, क्योंकि अगर आपके डॉक्यूमेंट्स पूरे हैं तो उसमें आपको टेंशन लेने का ज़रूरत नहीं है। और अगली स्लाइड में हम बताएंगे कि कैसे S B I, S B I से रिलेटेड एक बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन एक रिप्लाई में हमारे एक सब्सक्राइबर ने दिया है। Thank you, देख लेते हैं। यहाँ सुखविंदर जी help कर रहे हैं एस बी आई से रिलेटेड कस्टमर्स के लिए। उन्होंने ये रिप्लाई किया है जिसमें उन्होंने बहुत ही अच्छी इन्फॉर्मेशन दी है कि एस बी आई का एक अलग ही डिपार्टमेंट होता है इस पर्टिकुलर चीज़ को हैंडल करने के लिए। R E H B U उस डिपार्टमेंट को बोलते हैं। आप ईमेल कर सकते हैं अपनी Beneficiary आईडी और एप्लीकेशन आईडी, और आप स्टेटस पता कर सकते हैं इस पर्टिकुलर डिपार्टमेंट में ईमेल करके। सो सुखविंदर सिंह को भी बहुत धन्यवाद बाकी लोगों की help करने के लिए, ताकि और लोगों को भी help मिल सके। लोग कमेंट्स करते रहते हैं और मैं आगे भी लोगों को कमेंट करने के लिए प्रोत्साहित करूंगा कि बाकी लोगों को भी help मिल सके। और सब्सक्राइब करना ना भूलें इस चैनल को। Thank you, bye bye.